है है लो स्ट्रेंट्स और वेल्कम बैक टो चैनल सिराश्चेक डिगी स्टडी आज हम स्टार्ट करने जा रहे कॉमन कंपेरिटियों ट्रेंड आज के लेक्चर में यह तीनों टॉपिक को कवर करेंगे यह जो टॉपिक है यह 12 स्टांडर के लिए इंपॉर्टेंट है उनको लास्ट लिसन जो दिया उसके अंदर यही टॉपिक हम कवर करेंगे तो स्टार्ट करेंगे आज का प्लास कि पहले तो टॉपिक जो आज कवर करने लिए उसका नाम है कंपेरिटिव स्टेट में नाम से पता चल रहा है कंपेर करना अब आप किसी भी चीज़ को किसी चीश से कंपेर करते हो वहाँ पर होना चूँज दो चीज़ पर इग्जामपल पर सन ए को मैं कंपेर कर रहो पर स जी से तो कोई भी चीज को आब को कॉंपेर करना है मतलब कर ना है तो ऊसके लिए दो चीज तो होना सुरूरी तो आपके कुश्चन में जो डिटा दिячा रहेगा वो पहला आप वह सकता है हर्टिकल प्रॉफित या व्रेटिकल प्रॉ 실न की इनकम स्थेत्मन इसका में fund application of fund पैसा आएगा दो जगे से जाएगा तीन जगा पर करवाया मैंने सूर्सिद फ़र्ड में ओन फ़र्ड बॉर्ड फ़र्ड एप्लिकेशन फिक्ससेट इन्वेस्टमेंट वर्किंग क्यापिटल याद आया फिर आपको इंकम स्टेटमेंट करवाया था वही सीम चीज आपको कुश्चन में सुलीशन दिया रहेगा आपको प्रेजेंटेशन करना है एंड देन कंपेर करना है कि दोजार सूला में इतना डिटा था दोजार सत्रा में इतना हो गया अच्छा बढ़ रहा है अच्छा कम हो रहा है बस यह काम है टॉपिक क्वाइट सिंपल इसके इंदर बैलेंस शीट का भी सम करेंगे इसमें मिसिंग वैल्यू का भी समझ में आगया अगर यह तीन टाइप के सम तुम्हारे दिमाग में बैठ गये और टॉपिक इस क्लियर ओके तो स्टार्ट करते आज का सम देखते क्या दिया है बेसिक सा कुश्चन है फॉलुविंग इस बात करो तो यह ओन फंड में जाएगा रिजर्व जन सर्प्लस ओन फंड डिबेंचर बॉर्ट फंड अधर का सुर्ण लाइबिटीज वर्किंग क्यापिटल हाया नहीं उसके बाद फिक्स असेट फिक्स असेट होगा इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट होगा इन्वेस्टमेंट फ़र्म एले अपने को इसी चीज को वर्टिकल फ़र्म में अरेंज करना है अगर मैं बात करूं पर चेक कर ले दा हूँ यहां पर मुझे जो डीटा दिया है 2016-17 यहां पर दो साल का कॉलम बना ले दाओ एक ले लेदाओ 2017न एक 2017 दो इक्स्ट्रा कॉलम इस पर बनने वाला है क्या एक्सुल्टड इंक्रीजर पर्संटेज इंक्रीज और इंक्रीज PARbecca जीतना इंक्रीज हुआ है वह कितना percentage है वो find करना ज्यादा दिल पर लेने जैसा नहीं बहुत simple है सबसे पहला हम start करेंगे format से format में क्या आने वाला है sources of fund heading a sources of fund sources of fund में क्या आएगा सबसे पहला ए आएगा own fund क्या बात है एँवर्ण पने क्या आता है वह एक यहां पर है एक वी इस और बीश अद सर प्लेस लिएस इंदर सारी चीज और सकती है इसके अंदर इतना कोई डीटेल तो नहीं है तो डाइरेक्ट ली शेर क्यापिटल दिया है दोनों साल का पचास हजार और असी हजार यहां पे लिख लेता हूं में वाइ सूर्स दो फंड में फिफ्टी थाउजन क्यों इता है निए थाउजन गरेक्ट है फिर इन श्रप्लस कितना दिया है ज़्यदा चेक कर ले दे रिजिव्शन तो दिये पंदरा अजयार और मिमिन 15,000 20,000 next miscellaneous expenses वगेरा कुछ है क्या चेक करूं हां जी है 5000 4000 यह माइनस करना पड़ेगा यहां पे 5000 एंड 4000 ब्राकेट में डालेंगे क्योंकि यह माइनस करना है बात समझ मैं इनको एड कर देंगे तो जो आंसर आएगा वो आएगा क्या टोटल ओन फंड क्या बात है तो टोटल ओन फंड इधर आजाएगा आपको 65,000 क्या बात है इधर आपको आजाएगा 96,000 मेरे हिसाब से बराबर है अब हेडिंग नंबर बी बी मतलब इसी का पार्ट हो जैसे यहां पर वन हेडिंग डाला तो यहां पर वन नीडा टू डालना पड़ेगा मेरे को कि से के बॉरूड फंड बॉर्ड फंड में सबसे पहला क्या आता है यहां पर दिल पर लेने जैसा निए एक ही चीज दिया गया आपको क्या दिया गया है तो यहां पर ट्वेल परसंट की आंचे कितना है तो पहले वाले में 30 और दूसरे वाले में 24,000 क्या बाद है तो यहां पर 30,000 24,000 30,000 24,000 जब मैं यह दोनों को आड करूंगा तो जो आंसर आएगा उसे में क्या कहूंगा क्यापिटल एंप्लॉइड बराबर है यहां पर टोटल क्यापिटल एंप्लॉइड कितना 60 प्रस 30 90,000 96 वन लाक ट्वेंडी थाउजन है समझ में आ गया पक्का चलिए बढ़ेंगे यह तो सूर्सित ओफंड हो गया अपना अब एप्लिकेशन ओफंड प्राएंगे बराबर है एप्लिकेशन ओफंड हेडिंग नंबर बी एप्लिकेशन ओफंड में सबसे पहला क्या आता है तो सबसे पहला आता है फिक्स असेट यह भी अकेला आया है हां जी चलिए उसके बाद आता है इन्वेस्टमेंट यह भी अकेला है investment and तीसरा आता है working capital बड़ इससे solve करना पड़ता है अपने को इसके अंदर formula क्या है इसके अंदर formula है current asset minus current liabilities बराबर है यहाँ पे current asset लिखना पड़ेगा पहला a current asset इभी अखेला दिया हुआ है and b current liabilities format clear हो रहा है छोटा सा format है अभी इसी को आपने vertical format में तो already किया हुआ चलिए amount ले लेते fix asset अगर आपको direct बोल दो के तो अच्छा हो जाएगा 65,000 75,000 बढ़िया है फिर investment 10,000 20,000 बढ़िया फिर current asset पहले current asset आएगा ना तो current asset कितना है चेक कर लो तो current asset 50 40 बराबर यहां पर 50,000 अब क्या होगा यह माइनस होगा बट यह माइनस पचास हजार में से होगा और जो आंसर आएगा वो आएगा वर्किंग क्यापिटल बराबर है वर्किंग क्यापिटल यह यहां पर इसे माइनस करके वर्किंग क्यापिटल का अमाउंट बता दीजिए तो इधर 20,000 और इधर 25,000 अब आके वास तीन एक दो और यह तीन आपको इसे नहीं लिखना है किसे सिसको काउंट नहीं करना है आपका यह वर्किंग क्यापिटल का अमाउंट है तो टोटल क्यापिटल यहां पर कितना है जरह देख लो टोटल क्यापिटल एम्प्लॉइट सेवेंटी प्लस ट्वेंटी नाइंटाइथाउजन बराबर सोर्सेज ओफंड और एफ्लिकेशन ओफंड टैली पॉर्माट समझ में आ गया बस यह आपका फॉर्माट था जो पहले मैंने क्या किया तो सबसे पहला काम मैंने किया आप फॉर्माट बना लिया सेम चीज आपको किसके लए करना प्रॉफिट एंड लॉस की लिए भी सेम compare करेंगे जिरह द्यान देना पहले मेरे पास capital था 50,000 अब मेरे पास जो capital हो गया वह गया असी अजार है नहीं मतलब यह है कि मेरा capital बढ़ रहा है increase हो रहा है कितना increase हो रहा है 30,000 अधाय नहीं increase हो रहा है कि बराबर है कि ऐसा एरो दे दिया प्लस साइं दे दिया तो भी चलेगा नंबर के आगे प्लस साइं दे दिया सर नहीं किया दो चले यारे कोई problem नहीं नेगेटिव को bracket में डाल दो positive को ऐसे यह रहने तो भी चलेगा यह समझा अब जो बड़ा है तीस हजार इसका कितना परसंट है वह फाइंड करना तो percentage फाइंड करने के लिए हमेशा याद रखना जो बेस का amount होता है वह हमेशा 100% होता है अब मैं बोल रहा हूं कि मैंने एक एक्जाम लिखा सव मांग का तो सव मांग मेरे 100% होगा ना उसमें से मैंने अगर 50 marks निकाला है तो उसका percentage में कैसे निकालूँगा सर जितना marks निकाला है डिवाइड बाइज इतने marks का पेपर था इंटू 100 करो percentage मिलेगा तो मेरा पेपर इतने marks का था मैंने marks इतना निकाला इंटू 100 करूँगा समझा मैंने क्या का मतलब यह आपके marks है out of उसमें मिला आपको इतना अब वो positive मिले negative मिले जो भी मिले marks आपके यह रहेंगे टोटल आपका यह रहेगा इंटू आपको 100 करना है तो calculator पे क्या करोगे जो भी इधर amount आएगा जो भी amount आएगा जितना है plus minus जो भी है उसको divide by यह amount करना है इंटू हंड्रेड करना है तो 30,000 divided by 50,000 इंटू हंड्रेड 30,000 divided by 50,000 इंटू हंड्रेड यह आ रहा है 60% यह हो गया percentage increase decrease समझा perfect हर बार यही करना आपको क्या जो भी इधर amount आएगा उसको base year के amount से divide करके multiply by 100 करना है ठीक है चलिए बढ़ेंगे यहाँ पहले 15 था आप 20 हो गया तो 5000 बढ़ गया 5000 divided by 15,000 बराबर है इंटू हंड्रेड कर दो कितना आएगा पर्फेक्ट है 33.33% पर्फेक्ट एकदम पर्फेक्ट पाच हज़ार इधर कम हुआ एक हज़ार डिक्रीज हुआ हां जी तो एक हज़ार डिवाइड बाई पाच हज़ार इंटू हंड्रेड 20% का डिक्रीज हुआ समझ में आए क्या क्लियर यहां पर 6096 बढ़ गया 16,000 कैसे 36,000 बढ़ेगा ना बराबर है इंट 60 और 96 करेक्ट पर्फेक्ट डन यह करना है कंपेरिटिव में क्लियर हो रहा है चलिए बढ़ेंगे उपर के दरब जाते अप्लिकेशन और फंड पर आ जाते पर यह कर लें तो फिर सब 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 3024 में कितना कम हो रहा है 16,000 कम सरी 6000 कम हो रहा है माइनस में जा रहा है तो 6,000 डिवाइड बाइ 30 कितना 20 पक्का ओके 20 परसेंट डिक्रीज ठीक है यहां पर 90 30 थाउजन इंक्रीज हो रहा है 30 को डिवाइड बाइ 90 कर दो 33.3333 3.333 परसेंट इंक्रीज में अरे बात समझा सेम 12 स्टैंडर को भी है कुछ भी चेंज नहीं है आपको भी ऐसी फॉर्माट याद रखने का ठीक है अब बढ़ते अप्लिकेशन और फंड की दरब 60 75 इंक्रीज हो गया 15,000 इंक्रीज हो गय गया 10,000 इंक्रीज हो गया स्वरी डिक्रीज हो गया 15,000 इंक्रीज हो गया 15,000 इंक्रीज हो गया तीस हजार क्लियर 15,000 डिवाइड बाइ 60 into 100 25 इसके बाद मैंने डायरेक्ट लिडिए 100 पसंट क्यूट पहले 10,000 में 10,000 ही मिला 100 पसंट मांक्स मिल गया ना 50, 10, 20 परसंट बराबर है 30, 50 परसंट आदा है ना 15, 5, 20 तो 20 में 5 पॉइंट में आएगा पॉर पाच हजार डिवाइड बाइ 20 इंटो 100 वन फोर्थ वन फोर्थ वाल्यम बाद पच्चीस टक का 25, 25 और इधर 33.33 परसंट यह है आपका कमपेरिटिव स्टेटमेंट समझ में आ गया कमपेरिटिव परसंटेज कैसे निकलेगा समझा है पका बढ़ेंगे नेक्स सम्पी तर्फ इंकम स्टेटमेंट का शुवा नहीं ध्यान देना पहला दो कुस्च्चन में फॉल्विंग के इन को प्रफिट एंड लॉस अकाउंट ऑफ प्रजेक्ट येर एंडिट्री परस्ट मास 2016 2017 फिर से 2 साल दिया है आपको क्या बोला प्रिपेर कंपेरिटिव इंकम स्टेटमेंट बराभर अब कंपेरिटिव इंकम स्टेट्मेंंट में आरइन क्या करना तो पहले तो मार्किंग करें कौन सा चीस किदर इंचेंधना इस je से सल्स ही रहेंब इंट्रेस्ट जो है है वह क्या है SIMP एंट्रेस्ट ही आपका आपको याद होगा इन्ट्रेंस्य साय पर मार्किंघ कर written इंट्रेस्ट एगा इसे इल्डे से से यह इंट्रेस्ट उसके बाद च vidéos मसे सेल्स होगा, salary, operating expenses के अंदर office expenses है, OE, हाँ है नहीं, advertisement SE, selling expenses है, traveling expenses, specify नहीं किया है, office expenses trade करेंगे, चीक है, और क्या है, इसमें नहीं है, amount check कर लो, तो यहीं तो यहाँ पर लिखवा लिए, किसके बाद है, advertisement के बाद है, salary के बाद क्या है, to, office rent, 10,000, यह तो है ना, तो शायद वो expenses उपर नीचे हो गया रहेगा, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हाँ, अभी question check कर लो, खाली, cost of sales बराबर है आपका, salary बराबर है आपका, 2020, उसके बाद advertisement expenses है क्या, नहीं, salary के बाद क्या है, office rent, amount कितना है उसका, तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर, अलब यह जो advertisement expenses है, इसे cut कर देता हूँ, चीक है, इस advertisement expenses के जगे पर मैं डाल देता हूँ, office rent, चलेगा, ठीक है, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, office rent, चलेगा, next उसके बाद क्या है, इसके बाद अलग से advertisement, उसका amount कितना है, तो यह 30 और 12 है, मतलब traveling expenses भी नहीं, यह भी change कर देता हूँ, traveling expenses के जगे पर, सबर, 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 यह amount किसके लिए है, यह amount किसके लिए है, तो यह advertisement के लिए डाल देता हूँ, ना मैं, ठीक है, यहाँ पर advertisement expenses आड कर देता हूँ, to advertisement, उसके बाद क्या है, उसके बाद traveling amount कितना उसका, उसके बाद, income tax कितना, मतलब income tax के amount में इधर print नहीं हुआ है, बराबर है, यह income tax के जगे पर मैं डालना है मुझे, traveling expenses, बराबर है, सही है, चले ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ, traveling expenses, net profit 30, 33 बराबर है, तुमें इसके बाद इधर नीचे यह आड़ करता हूँ, तू, क्या है वो income tax, 5000 और 10,000 ठीक है, बस question is done, बागी कोई correction तो नहीं है, चले फिर start करते हैं, marking करने के लिए, क्या है, 15,000 और 30,000 है, मतलब इधर 10,000 के जगे पर 30,000 है, ठीक है, 30, 33 बराबर है, कोई नी, चले, तो यह cost of sales, minus from s, salary, office expenses है, office rent, office expenses है, advertisement, selling expenses है, traveling, funding, अभी specify ने में से office expenses ये treat कर रहा हूँ, income tax, tax होगा, net profit तो आपका answer है, बागी marking होगे है, बड़ा बड़े, problem चालू, किस चीज़ से होगा, तो sales है, format will be once again the same, 2 साल का दिया हुआ, information, 2016, 2017, problem start होगा, sales है, यहाँ पे sales, sales में, हम minus करेंगे क्या, minus करेंगे, cost of goods sold, बड़ाबरे, cost of goods sold में minus करोगे, तो जो answer आएगा, इसे आप कहते हो, gross profit, gross profit में आप क्या करते हो, minus करते हो, operating expenses, operating expenses में, तीन टाइप के operating expenses होते हैं, बड़ाबरे, सबसे पहला होता है, A, office and admin expense, इसमें दो है, अभी जो मैंने marking किया था, अभी समझ में आया था, दो चीज़ इसमें आने वड़ा है, इसलिए दो तीन लाइन छोड़ दे था, उनकि लिख के उसका total करना पड़ेगा, बड़ाबर है, समझ रहा है, मैं क्या बोल रहा हूँ, format प्रिपेर कर रहा होता है, कि अपने वो clear हो जाए, क्या क्या लिखना है, एक, दो, तीन लाइन छोड़ दिया, क्योंकि दो और इसका total आजाएगा, बी, सेकेंड आएगा, selling and distribution expenses, यह directly लिख सकता हूँ, मैं इदर बाजू में लिख दूँगा, उसके लिए जगा है नहीं छोड़ रहा हूँ, and C, financial expenses, यह भी dash हो जाएगा, जब यह तीनों को add करूँगा, तो जो answer आएगा, इससे मैं कहता हूँ, total operating expenses, बराबर है, total operating expenses, जब मैं इसे minus करूँगा, तो answer आजाएगा, O, P, D, I, T, operating profit before interest and tax, इसमें हम minus करेंगे, हमारा interest, तो जो answer आएगा, इसे मैं कहूँगा, क्या, O, P, B, T, operating profit before tax, इसके अंदर, मैं add करूँगा, non operating income, minus करूँगा, non operating expenses, तो जो answer आएगा, उसे मैं कहूँगा, net profit, बराबर, यह O, P, B, T, मेरे लिए बन जाएगा, N, P, B, T, Sir, क्योँ, क्योंकि non operating तो हाई नहीं, तो यह O, P, B, T, N, P, B, T, हो जाएगा, इसके अंदर मैं minus करूँगा, क्या tax, यहाँ पे minus करूँगा, मैं tax, तो जो answer आएगा, वो मेरा आएगा, N, P, A, T, Net Profit, After Tax, इतना ही format है, समझ में आया, format समझा है, आप खाली amount वरो, compare करो, खतम हो गया आपका sum, तो start करेंगे, start से, सबसे पहला sales है, यह आपके बास amount है, चेक कर ले दे, कितना दिया है, sales का amount, तो sales दिया है, 3 लाक और 4 लाक, ओकी, चलिए 3 लाक और 4 लाक, sales में पहले साल में 3 लाक था, एक बेड़ा, नहीं दिया क्याया, sales दिया है न भी लाक, 3 लाक और 4 लाक, इसमें increase हो रहा है, 1 लाक, तो 6 नाओ 1 लाक, positive increase, उसके बाद, सी ओजी एस कितना दिया देखो क्या कोस्ट आफ गूट सोल्ड दिया है न क्या हो गेड़ा उमर उमर होता है यह उमर में इस नॉर्मल अच्छा मैं क्या कर रहा हूँ से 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 माइनस कर रहा हूँ कोई कर रहा हूँ सेम टू सेम ठीक है आ बताए यह कितना है दो लाक और तीन लाक इधर भी इंक्रीज हुआ एक लाक अब यह इसमें से माइनस होगा है चलिए ठीक है माइनस कीजिए बताए कितना अंसर है यहां पर आपका अंसर कितना आ रहा है अब यह एक लाक और एक लाक निल अब बराबर ठीक है अभी ऑपरेटिंग यह तो डैश लेकर यहां प्याद ओफिस में देखते हो ओफिस में क्या दिया हुआ है यहां पर दो आफिस एक्सपेंसे दिया इस वानी कौन से कौन से एक तो सालरी और दूसरा ओफिस रेंट अ सालरी बीस हजार बीस हजार तीनों बराबर है उसके बाद क्या है सेकेंड ओफिस रेंड दस हजार पंदराज आई इन परफेक्ट है टोटल करेंगे इनका टोटल ओफिस एक्सपेंसे बराबर है तो यहां पर टोटल ओफिस एक्सपेंसे कितना आ जाएगा 30,000 और 45,000 और 35,000 ओके एक अब यह प्रॉफिट है उसमें सब माइनस करना ही है यह पार्ट वन हुआ सेलिंग डिस्ट्रिबूशन में एक ही चीज दिया था आपको अगर ध्यान से देखोगे यहां पर आडवर्टाइसमेंट दिया हुआ है दिया है ना आडवर्टाइसमेंट लिखा ही नहीं ना ट्रावली इक्सपेंसेज इसके अंदर लिखना है ना दोई एक्सपेंसेज यह हुए यादों को तुमने सजो लिया ऐसा होता है इसके साथ इस नॉर्मल रिविडा यह उमर में नहीं होएगा तो कब होएगा वाँ पहुत है मुझे भूली ना क्या बूली सुनी नहीं तो भूली कुछ चल यहां पर ट्रावनिंग एक्सपेंसेज जाल देता हूं थर्ड ट्रावलिंग एक्सपेंसेज कितना है 15,030 कोई नहीं चलता है अडवर्टाइजमेंट बोल दिजी आप अपी टोटली नहीं कर रहा हूँ है इधर अडवर्टाइजमेंट बोलिये है ना एड़ट है 30,000 12,000 और financial तो है नहीं डाश इधर निल इधर 5000 इंक्रीज में पॉजिटिव 15,000 इंक्रीज यहां पे 18,000 इंक्रीज 30,000 12,000 यहां पे तो डाश टोटल 20 प्लस 30,000 35,000 75,000 टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंसे हो जाएगा इधर 35,000 65,000 75,000 77 देख लो टोटल करके बराबर है 75,000 77,000 इंक्रीज बराबर है अब एक लाग में 75 माइनस एक लाग में 77 माइनस तो जो आंसर आएगा वो मेरा ओपी बीटी हो जाएगा 25,000 23,000 यहां पे डिक्रीज हो गया 2000 हो गया कि बराबर है इसके बाद यह वाज जाने का आपको क्या करना है इंट्रेस टैक्स वोगे रहा है कि यहां पे ना यह डिक्रीज है इंट्रेस्ट में दिया हुआ है क्रडिट साइट पर कितना है क्रडिट साइट पर इंट्रेस्ट दिया है सबसे पहली बात तो ध्यान में रखो यह बेरी गुट डेबिट वाला यह जो इंट्रेस्ट हो डेबिट इंट्रेस्ट होगा क्रेडिट में जो दिया हुआ है वह आपका इंकम है मतलब यहां पे क्या करोगे यहां पे जो इंट्रेस्ट है वो एड होगा मतलब यह इंट्रेस्ट को नौन ऑपरेटिंग इंकम भी कह सकते समझ में आया मतलब इस प्रॉफिट का नामकरण चेंज कर देता हूं मैं क्या नामकरण करूँगा यहां पर अब इसके अंदर हम एड करेंगे इंट्रेस जिसे हम कहते नौन उपरेटिंग इंगाम अंस्टूड पर यहां पर इंट्रेस्ट कितना इंट्रेस्ट बताइए दरह यहां पर इंट्रेस्ट 10,000 और 20.000 हैं यहां पर यह और हो जाएगा 10,000 यहां पर इंक्रीज हो गया दस हजार लॉजिक क्लियर हो रहा है चलिए एड कर देंगे तो आंसर बताईए कितना आ जाएगा यहां पर आएगा 35,000 यहां पर 43,000 फिर से इंक्रीज हो गया यहां पर पाच और तीन आठ हजार रुपए ठीक करेक्ट टैक्स दिया है कि चलिए ठीक है 5,000 और 10,000 माइनस करना पड़ेगा टैक्स 5,000 और 10,000 माइनस करके चेक करते आंसर कितना आ रहा है देखो आपको कुश्चन में आंसर दिया रहेगा नेट प्रॉफिट 30,000 नेट प्रॉफिट 33,000 इंक्रीज हो गया यहां पर 3000 का और उपर हुआ इंक्रीज 5, है लॉजिक क्लियर देख लो आपका अंसर आपके हाथ में यह था यहां पर 33,000 इंक्रेश्ट के भावनाव में बहे मत जाना इंट्रेश्ट जीगा तो माइनस करना जरूरी नहीं ध्यान से दिखना वो क्रेडिट इंट्रेस्ट है डेविट का इंट्रेस्ट है तो माइनस ह है तो प्लस होगा समझा अबी क्या बज़ गया परcmटेज निकालने का आं रहों परcmटेज निकालना भी समझना आ गिया है और इतना क्यों निकाल सकते तो मैं इतना बर अच्छों करना अं sır causing location ऑ kita UK प्रिपेर और क्यारीं ओन पार्टनर्शिप बिजनस देर्पोजीशन ओन 31 मार्स 17 और 16 इस गीवन तो यू अब देख सकते हैं क्यापिटल अकाउंट बैंक अकाउंट क्रेडिटर्स अकाउंट फिक सेड इन्वेश्मेंट सौक डेटर्स लोन एडवांसेज कैशन मैं दिया बाया है फिर स्मरी पोरिश लेवा इंकम स्टेटमेंट में दिया है क्योंत रह लग रहा है फटा फड़ी कर सकता है दो एक है फॉन्ट ज्यादा सोचना नहीं है लए पक्ला में कर दो पर शलेकर दे क्या ढर ला आप लोग इसा नहीं कर सकते हैं मैं तो नहीं कर देंगे कोश्चन पीपर के अंदर में वोड़ोंगा नहीं आपको अलग से यह सेम फॉर्माट को प्रिपेर करना है इधर इंक्रीज और पर्सेंटेज इतना तो आप हायोग सब करी सकते हों हाय नहीं चलिए ठीक है सुवानी बेरी गुड है या इस हैंग नहीं हो रहा है कुछ अटाश्ट हो रहा है उसको इसके लिए चलिए अब जैसे नेट सेल्स की बात करेंगा 42, 38 कम हो रहा है कितना कम हो रहा है बाए 15 और दो 3,500, 4,500, 3,000 फाइंड नहीं अमाउंट 3,500 उमर होती है देखो न 3,500 मेरे इसाब से होता है यह उमर में कॉस्ट ऑफ सेल्स 31,529, 750 यह भी डिक्रीज हो रहा है यह डिक्रीज हुआ 3,500 इधर भी डिक्रीज होगा कितना 1,750 डिक्रीज पिर ग्रॉस मार्जिमान ने ग्रॉस प्रॉफिट डाइस सो और दस पान सो आठ साथ क्या इधर पान सो 1,750 पर्फेक्ट यह भी डिक्रीज में ठीक है आठ साथ सो पचास और साथ अजार यह भी डिक्रीज है कि एक हजार साथ सो पचास डिक्रीज और यहाँ पे नेट हमारी इधर एक परसने एक स्टूडेंट बुली यह विज्ब इस ऐसा कैसा जल रहा है सब डिक्रीज में जा रहा है क्या कर सकते यह बिसनेस को अपने को पैसा नहीं मिल ला आ सूच नहीं इसकी बारे में इंक्रीज या डिक्रीज जो चीक है 3,000 था 42 था वह साथे तीन मांक्स मिले कितने 42 में से कितना परसंटेज है 3500 डिवाइन बाइन ना इन 200 और में बहुत कम परसंटेज मांटमा सो बच्छास डिवाइन पाइन पाइव न्डेल इन्टू हंड्रेट कितना आ रहा है यह तो एकदम राणी पाट्टू यहाँ पर सेम आएगा ऐसा आरेन तेरी दिमाग में का मांट सेम है तो सेम आएगा थेकर नहीं आरेन तो नहीं सोचा रहेगा सेम एक अधर सबका तो यहाएगा मैंनू का सबका टोटल से में क्या नहीं है ना तो सत्रह अजा साथ सो पचास को देस हजार दिवाइड कर सिक्टीन पॉइंट एक सेवन फाइस एडर एट सेवन फाइस एडर दिवाइड बाएड एसेवन फाइस एडर कितना कि पटाफ़ एक हजार साथ सब्सक्राइज डिवाइड बाइड आट हजार साथ सो पचास असी पक्का लगने रहा में हां बीस पर्सेंट बराबर है कि 20 पर्सेंट पर्फेक्ट यह तो नील है इसका पर्सेंट ने निकाल सकते हो गया प्रॉफिट एन लॉस मतलब इसी को सबसेंट पर्सेंट निकालना अब अपने को बैलेंस चीट करना तो उसके लिए मार्किंग कर ले दे सबसे पहला कौन सा चीज किदर किदर जाएगा यहां पर मार्किंग में सबसे पहला मुझे जो दीख रहा है लाइबिटिस इस अलुकरता ओन फंड क्यापिटल बैंक्स उसके बाद फिक्साशेट फिक्साशेट टूक्साशा रहे गा इन्वेस्टमेंट इंवेस्टमेंट रहाएगा स्टोल्गिन ट्रेड्ड कर ट्क असेट चंडरी डेकरण्यट असेट लोन और अडवांसेज कहन डंक करनद थैन कि उदर लाइन ड्रा हुआ है गलती से चेकर यहां तक मार्किंग समझा क्या सब से सुर्सित फट्ट में आप देख लो क्या हैं फट्ट है सिंगल लाइन में आ जाएगा बॉर्ट फॉंड सिंगल लाइन में आ जाएगा मतलब इतना दिल पे लेके फॉर्माट नहीं बनाया तो भी चलेगा यहां पर डायरेक्ट लिपन सॉल्व कर ले दें दो यह दिया है टूथाउजन और सिक्स्टीन और सेवंटीन वराबर है तो ए तु सेकेंड है बोरोड फड्ड यानि के बैंक लोन यहां पर बैंक लोन निए चले बताएए क्यापिटल अमाउंट क्यापिटल का सेवंटी वन थाउजन सेवन हंड़न और सेवन हंड़न और फिफ्टीन फाइवंड और बैंक लोन पूटीन थाउजन दस हज़ार पांस बराबर है इनको एड करके जो आंसर आएगा इसे हम कहते है टूटल क्यापिटल एम्प्लोईड बराबर यहां जाएगा 85,750,60,70,000 70,000 अब इंक्रेस डिक्रेस भी साथी में कर ले थे फटा फट से बताएए चलिए 71,750,59 यहां पर डिक्रेस हो रहा है 14,10,500 यहां पर डिक्रेस हो रहा है 3,500 12,250 डिक्रेस में यह भी डिक्रेस में थाड़े 3,000 बराबर है परसंटेज निकालने कैसा निकालना है 12,250 को 17,70,750 से कर लेंगे न चलिए टोटल में आप देख सकते हो कितना हो रहा है टोटल में भी आपको कोई डिक्रेस ही है 15,750 15,750 हो गया तुमारा इतना काम डन समझ में आ गया बढ़ेंगे नेक्ष्ट उसके बाद सेकेंड फॉर्माट पर जाएंगे तो वह है तुमारा एप्लिकेशन ऑफ फंड अप्लिकेशन ऑफ फंड में सबसे पहला क्या आएगा फिक्सट तो डायरेक्ली दिया हुआ है फिक्सट उसके बाद आ जाएगा इन्वेस्टमेंट वो भी डायरेक्ली दिया गया है इन्वेस्टमेंट और तीसरा है वर्किंग क्यापिटल जिसके अंदर हमको फॉर्माट बनाना पड़ेगा करेंट असेट्स और करेंट लायबिटी इसका तो सबसे पहला है करेंट असेट्स क्या यहर में कुछ चेंज है क्या दोजर सोला सत्रह इधर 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 हुआ प्रॉफिट एंड लॉस में इसा वह बराबर इंकम बराबर उद्धर देन देना मेरी देखो माइनस करते समय में याद रखना ऐसा माइनस होगा इस समके अंदर जो जो डिक्रीज हो रहा है ना सब्सक्राइब क्या रहेगा सोला सत्रह में समझ मैं क्या यह आपका बुलने का मतलब है ना बराबर राइट है जब भी आप कंपेर में कोई चेंज नहीं है इधर यह 16 यह 17 था तो इसको इसके साथ कंपेर अमाउंट सेम आएगा आरे हां मैं मैं समझा रहा हूं एंकी सो मच फॉर है बट यहां पर जो क्या करेंगे इंक्रीज करें बस और कुछ चेंज नहीं करना उसका रीजन है अपने बड़े में से छोटा माइनस किया हुआ है तो माइनस आंसर है बड़ा भी रिवर्स हो जाएगा क्लियर होगा क्या या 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 बिजनस की गलती नहीं बिजनस अच्छा कर रहा प्रॉफिट कर रहा बस लगता है इसी का बिजनस है सरकल और स्क्वेर ठीक है पक्का चलिए पढ़ेंगे फिर बीच में रुका दिए यहां पर आदेफ करेंट असेट के अंदर सबसे पहला आ जाएगा तुमको अब स्टार्ट करते पूस्टिंग करने के लिए सबसे पहला आपने चालू करेंगे फिक्ससेट से बताईए फिक्ससेट कितना दिया हुआ है यह ध्यान में रखना 1617 यह यह भी ध्यान में रखना यह सिली मिस्टेक होता है पर मैट में मालूम नहीं रहता है तो 52 543 750 500 और फिर 43 750 बेर इन्वेस्टमेंट क्या है 3500 1750 अभी अभी करेंट असेट से स्टार्ट करेंगे करेंट असेट में सबसे पहला है स्टॉक इन ट्रेड बताईए 20 21000 17500 फिर उसके बाद संट्री डिटर्स संट्री डिटर्स बताईए अमांट 31 500 26250 उसके बाद लोन्स एन एडवांसेज लोन्स एन एडवांसेज कितना है तो स्टॉ अजय को आपका असेट ओगा लाइब नहीं है कैसे होगा मैं ने cash bank 1750 और दोनों सेम है समझ में आया क्या नहीं समझा मैं बिस्नेस है यह विद्वास मांगने आए मैं ठीक हिजा लेके जा दिया लेकिन पैसे कब दे रहे है तो एनितिंग रिशियो लिजम है इससे पैसा मिलने वाला है ना तो मैंने लोन दिया न आपको लोन लिया थोड़ी नहीं में ने वो लोन घीवन है कि यह उमर में इस नॉर्मल ठीक है कर लिए जरा चेक करो करने लिए जान अदक मुझे मालु में कि दिया है क्या और नाव टिक में संद्री क्रडिट चलिए एक ही है संद्री क्रडिटर आज अध्य तरी 3035 करेंगे वह जो जो आंसर आएगा वह आपको आ जाएगा वर्किंग क्या पिटल का अंसर पट फट से ये सब एड करना इतना माइनस सब एड करना उसमें से माइनस sorry एक जैन इधर माइनस करते रों न और एक जैन इसका करनों इस चल बोलते जा 52,500-43,750, 8,750, decrease में, 1,000, decrease, इधर, हाँ, धाई और तीग, बरावर, साढ़े 3,000, decrease, 5,250, decrease, छीक है, इधर डाश, इधर भी डाश, इधर 3,500, 3500, वो भी decrease में, चलो, एक जन, एक कॉलम के, 68,000, टोटल बोले न, आपने मने, कितना टोटल, 68,000, 250, उसमें से इसे माइनस कर दीजे फिर, 29,750, एक मेंडा, कितना है, 29,750, इधर का, किदर का टोटल, 20, minus 20, पक्का न, आर एं, इसका टोटल 59, 24,000, परफेक्ट, अब आप इसका इसका इधर दीफरेंस ले लो, फट आफर दो बाखी दा, 68, 250 and 59, 500 29, 750, 24, 500 difference ले लो किसका working capital का 5000 250 decrease में और इधर 8750 decrease में अब ज़रा चेक करते हैं टैली हो रहा है कि नहीं ऐसे fix asset, invest टैली कर देते हैं नहीं तो फिर बात में बुले हैं कि इसा टैली नहीं होदा है 52,500 3500 and 29,750 add कर लेते हैं 87,750 आना चीए 52,500 plus 3500 plus 29,750 कि इतना 85,750 शारी ठीक है देख लेजे आपका उपर का amount same 43,750 17,50 plus 24,500 15,1750 plus thank you सुवानी same increase, decrease पंदरा अजार अजार साथ सो पचास इंक्रीज में डिक्रीज में percentage कैसे निकालोगे समझ में आया है ना पक्का इतना ही अभी missing sum करेंगे format क्लीर हो गया comparative गा यार वही रहेगा ना क्या हो अरे खाली profit and loss में हुआ था इसा इधर देखो 16,17 हां लेकिन अपन ने तो 16,17 का ही solve किया ना अब question आपको जब आएगा ताव आप इससे solve करना मैं यह नहीं expect करो कि answer in the book is same किसको बटा तो इसको मैंने बता तो दिया ना अभी सामने वाला समझेगा कि बाइए डिक्रीज को इंक्रीज करने का जो लोग वीडियो देख रहें जरा ध्यान से सुनना यह जो डिक्रीज हो रहा है इसे आप इंक्रीज करना बस यह हमारे रंजना की तरफ से आया हुआ है चलिए यहां तक अब बढ़ते नेक्स तरफ जिसके अंदर हम लों क्या करने वाले मिसींग फीगर स्वाल्फ करने वाले अभी अवन लोग स्राट करें मीशिंग यह में सिंग वालियूज इंपोर्टेंटेश्ट चे लिए और एस्वाय के लिए भी अब इसमें क्या मालू करना कही न कहीं यह increase decrease जो चीज ए वह ही आपको help करेदा जैसे मैं start करो यह income statement operating net profit दिया है add non operating income दिया है तो net profit before tax आया था – ix care net profit अप्ड एतना ही है बराबर है खाली एक चीज समझ में आया कि जो यह increase वह लाख रूपए कितना परसंट है वह 100 संट अभी मैंने बढ़ा हैं याधर कुछ तो है जो भी है वह इसे एक लाख जाधा इंधर कितना है क्यूंकि अगर यह 2,00,00,00 होगा तो यह एक लाग आएगा समझ में आ गया पहले यह 100 था 100 परसंट बोला है मतलब यह लाग अगर 100 परसंट है तो बेस मेरा 100 परसंट होदा है तो उसका अमाउंट कितना क्रॉस मंटिपला करो एक ही लाग आएगा अभी एक लाग मिल गया तो एक लाग प्ले से कितना हो जाएगा रोला को जाएगा ना इसके अंदर एड करना है कितना करें कि एक बीस आएगा बिशाधार एक लाग में इस आट करेंगे तीन लाग आएगा अरे समझा अब देको एक वा गड़ा न उसका परसंटेज भी धी आए अगर मैंने ऐसा निकाल, अगर यह नहीं, यह भी नहीं दिया रहे था, यह दोनों नहीं दिया रहे था, तो आअप क्या करते है, भाई, यह असी है, 400% है, सो आब इसका calculation कैसे ही करते ही समझना। अगर यह 80,400 परसेंट है मुझे 100 परसेंट से मतलब तो 100 परसेंट अमाउंट कितना तो मैं क्या करता क्रॉस मंटिक लाए कैसे असी हजार इन्टू हंड्रेड अपॉन फॉर हंड्रेड दो जीरो फॉर वन जा फॉर टू जा एक दो तीन चार आया भी सब्सक्राइब सेम अब यह अमाउंट नहीं दिया रहा तो अपने सागर था और कुछ बीच में आने वाला है नहीं अपने को मालूम है बराबर है चलि अगरे बढ़ता है आगे आता है 36 90 इंक्रेज हो रहा है कितना 54,000 इंक्रीज हो रहा है क्या पाते पर संटेज की बात करेंगा तो डेल्ड सो आ रहे हैं के देखो ज़रा तो 36 से कम पर नेट प्रॉफिट क्या करोगे इस में से टैक्स माइनस होगा एक बीस में से तीन में से माइनस होगा एक लाग चार सो हां मालू मैंने का बूला कुछ मैंने कुछ बूला ही नहीं यहां पर यहां पर चुलाक टैन थाउजन कि 84 2,126 बढ़ रहा है देख लो कि दो लाग दस 84 126 पर संडेट डेड़ सो डेड़ सो है क्या देख लो हो गया समझा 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 यह अब एक कोस्चन में करेक्शन है वहाँ पर नील के जगे पर कोस्चन मार्ग ली दिया यह इसका मतलब क्या है और यह दिर इस नो इंक्रीज नो डिक्रीज लिए न तो पहले सवानी जीतना था अभी उतना ही है तो पहले अभी मेरे बस अभी का यह 2,00,00 तो पहले किए दो लाग दो लाग समझ में बढ़ते यां डेर लाग था उसमें 50 अदर कम हुआ मतलब यह एक लाग होगा कि परसंटेज इधर क्याल्कुलेट करना होगा तो कितना रहा है 33.3333 पर यहां पर सब कुछ तो करने सकते तो यहां पर यहां पर मालूम नहीं और यहां पर सब question mark ही दिया गया है अब देखो यहां पर यह तीनों को आड़ करेंगे टूटल इसमें accumulated loss minus करेंगे तो यह तो यह तो यह तो यह मालूम है इसमें कुछ तो minus करेंगे तो यह answer आएगा दूनों missing है इधर तो यह भी missing है तो टूटल नहीं मालूम तो यह नहीं मिलेगा और यह नह निल का मतलब क्या हुआ कि भाई there is no profit no loss मतलब कोई increase decrease नहीं है तो यह 20 था तो मैंने इधर भी amount कितना लिख दिया 20 समझा अब यह मिल गया कि वाई इसमें 20 minus करना है minus करूंगा तो अपने को यहां पर आएगा 5,10,000 समझ में आया अब यह 5,10,000 मिल गया 5,10,000 के अंदर कितन कितना माइनस होने वाला है 1,26 बराबर है माइनस कर दो कितना आ रहा है 3,84,000 समझ में आ गया अब इसमें यह प्लस करो तो उपर का amount मिलेगा 3,84 में यह प्लस करो तो उपर का amount आ जाएगा 4,004,000 अरे बराबर समझा क्या किया इसमें जो अब यह जो टोडल दा उसमें माइनस करो तो यह answer अब उपर जा रहे तो प्लस करेंगे इसमें यह प्लस करो तो यह answer आएगा clear अब इन दोनों को add करेंगे यह add करेंगे तो तो माइनस कर दो 3 लाग, 1 लाग 4,000 अब बिशिंग वैलीफाइंड कर से 1 असी ता 1 चार तो कम हुआ नहीं यहाँ पर कितना कम हो रहा है कितना कम हो रहा है देखो 10,804 बार 76,000 डिक्रीज हो रहा है माइनस हो रहा है परसंटेज तो आए ऌप निकाल सकते हो पाच लादध तीस में चार लादध चार अज़र माइनस कर दो क्या कुछ भी अच्छा परसंटेच बोल रहे हो 42.22% ओके पाच लाद तीस में अब जहरा ध्यार इसमें यह एड करके यह answer है तो इसमें यह minus कर दो लाख हां जी यह पता नहीं है सब अपना question mark है इधर से इधर से कुछ ना कुछ तो data चाहिए कि नहीं अपने को तो मैं क्या करूंगा पहले asset पो solve करूंगा भी क्यों कि जो asset का total वो इधर का total रहेगा ना and then I can fulfill this क्योंकि यहां पर किसकी साथ compare करने वाला amount ही नहीं है जब मैं amount compare नहीं करता तो percentage निकालने सब्ता तो इसे में इतना ही solve कर सकता asset side पर आता asset के अंदर fix asset दिया है 30 कम होने वाला है मतलब इसका value पाच लाग आएगा 35 कम करो इधर मालूम नहीं कितना होने ना 50 और उसका percentage भी नहीं दिया है चलिए ठीक है कोई नहीं इधर इधर minus होने वाला और इसका percentage दिया है कितना 120 मतलब 96 कितना percent है 120 तो इसे कैसे solve करोगे अगर 96,000 120 परसेंट है तो 100% amount कितना कितना cross multiply करो 80,000 चलिए ठीक है तो यहाँ पे मुझे इसका amount मिला 80,000 इसका total कितना आएगा जो इधर का total है 7,10,000 अरे समझा समझा मैंने क्या किया अब एक ही question mark missing इस सब को add करेंगे तो यह answer तो इसमें से यह तीन दोनों को minus करेंगे तो यह answer आएगा कितना कितना कि आठ पाच तीरह एक लाग समझा यह क्या इधर का जो capital employed वह सेम तो असे टो लाइबिटी का total सेम होता है ना अब देखो आपको यह तीनों amount वाले में कितना कम करना पचास एक में से पचास कम तो यह पचास रहेगा असी में minus 96 है तो और तो असी में minus 96,000 नेगेटिव सोचो हाँ नेगेटिव सोला आजार आता है समझा क्यूंकि अपन इस में से इसको minus करते तो 80,000 minus minus करने वाले हो तो आपको आने वाला 96,000 अईसा समझा परसंटेज निकास सकते हो ना भी समझना आ गया पक्का चलो क्यालकुलेट कर लूँ अब इधर का टोटल हो ना पहला उपर का बाखी है ना 5,000 प्लस 50,000 minus 16, इसका टोटल 5 लाए हाँ देखो टोटल कितना है कितना है तोटल 5,34,000 तो है तो तो तोटल में कितना मिस्टेक कर दो 5,34,000 सेम इधर लिख दूँगा मैं 5,34,000 उपर अब यह कुश्चन मार्क था तो 3,84 और 5,34 माइनस कर दो 1,50,000 अब यह कुश्चन मार्क फिल इन द ब्लाइंग हो जाएगा पहले दो दा अभी देड़ हुआ तो पचास हजार कम हुआ माइनस में पहले साथ दस था फिर 5,34 कम हो गया कितना है 1,76,000 बात समझ में यह भी माइनस में चल रहा है और इधर भी सेम आएगा 1,76,000 माइनस में परसंटिट है तो भी निकाली सकते हो हो गया सम ख़तम तो कमहरइट यहां फे बाइंड़ करता हो अभी Common और ट्रेंड करेंगे Common और ट्रेंड इससे Compare में और or simple है लेरे अभी स्टार्ट करें नया टॉपिक common size नाम बोल रहा है common compare में क्या कर रहे थे आप compare कर रहे थे ना दो साल को इधर दो साल को compare नहीं है यहाँ पर question में common करना है कुछ अब common क्या करना है तो अगर आप एक balance sheet कर रहे हो अगर आप balance sheet का sum solve कर रहे हो तो इसके अंदर जो total होता है यानि के capital employed इसे आप assume करनेगा hundred percent क्या assume करनेगा hundred percent अगर आप profit and loss का sum solve कर रहे हो तो इसमें assume करनेगा sales को hundred percent ठेक है common मैंने इसको common रखा इसको common रखा बस यह चीज़ को समझने है अगर यह मेरा total hundred percent है तो capital कितना percent, reserve कितना percent, borrowed fund कितना खाली percentage calculate करनेगा मतलब common size में किसी एक चीज़ को common पकडना है टीनू और फिर हमको देखना है कि कौन सा चीज़ कितना percentage दे रहा है ठीक है अगर आपका balance sheet का total hundred percent है तो owner fund कितना percent, borrowed fund कितना percent वो करना दूसरा important बात यह होता है कि आप जितना rupees का column बनाओगे उतना percentage का column एक rupees का column एक percentage बगाओ मैं three presentation पहले से बता दे आ रहा हूँ मैंने vertical format में भी तीन column बनाया था मैंने तीन column का rupees दिया तो तीन column का percentage भी इसमें यह होगा बात समझाए चलिक question देखते हैं क्या दिया है आपको balance sheet prepare करना है following is a summarized balance sheet of Ajit Limited as on 31st March 2017 in a vertical format वरावरे आपको क्या करने बोला है balance sheet बनाने का vertical format के अंग दो सबसे हला marking कर ले दो fix asset, fix asset, investment, investment inventory, current asset, datas, current asset, cash, current asset provision for tax, current liabilities, creditors, current liabilities reserve, own fund, capital fund, own fund marking समझ में आ गया अब इसी को आपको आपके format में जैसे comparative में लिखते है थे वैसे ही लिखेंगे तो start करता हूँ सबसे पहला आप लिखोगे, own fund, heading number a, sources of fund sources of fund, sources of fund, sources of fund में क्या आने वाला थे, sources of fund में पहला आने वाला है, first own fund own fund में क्या क्या है, तो own fund के अंदर है, पहला equity share capital and दूसरा, reserves and surplus और कुछ है क्या, नाए, चलिए, अभी इसका presentation कैसे करूँगा, तो equity share second column में, reserves second column में, तो equity share का amount कितना दिया है, जरा चेक करते है, equity share capital 4,25 और reserve fund 1,35 तो यहाँ पे second column में में लिखूँगा, 4,25,000, 1,35 अरे समझा, इसमें minus करूँगा मैं, कोई miscellaneous expenses है क्या, नहीं, तो जो answer आएगा, यह मेरा आएगा, total of own fund, अरे समझा, कितना, 5,60,000, 5,65, 66 कैसे है, 5,60,000, अरे समझा, बराबर है, clear, अब और कोई own fund है क्या, कोई borrowed fund है क्या, नहीं सर, इतना ही है इसका format, तो इसको total कर लिया, heading number B डाल रहा हूँ यहाँ पे, यानिके second, borrowed fund, जो की रहेगा, dash, बराबर है, there is no borrowed fund, तो अब मुझे number two डाल रहा हूँ है, यानिके B, क्या आ जाएगा, application of fund, application of fund में सबसे पहला क्या है, fix asset, directly दिया है, fix asset, बराबर है, second heading है, investment, वो भी direct दिया हुआ है, और तीसरा heading है, तुम्हारा working capital, working capital के अंदर format है, current assets और current liabilities का, तो पहला है current asset, लिखता हूँ उसके बहुत current liabilities, तो पहले start करता हूँ, posting करने के लिए, क्या क्या है, ज़राद चेक करेंगे, तो fix asset है, investment है, 3,25,000, 1,42,000, कौन से column में, directly outer column है, 3,25,000, 1,42,000, correct ना, current liabilities में, sorry, current assets में क्या क्या है, ज़राद चेक करतो, तो current assets के अंदर आपको है, inventory, data's और cash, हाँ, यह बाजू आते हैं ना, पहला, वो asset पे ना, inventory, फिर, inventory के बाद, data's, data's के बाद, cash, देखिए, amount बताई कितना है, inventory, 70,000, बराबर है, तीनी चीज़ हैं आपने बाद, 70, 80 और 58, तो 70,000 of inventory, यह मैं first column में लिख रहा हूँ, 70,000, data's, 80,000, 58,000, total of current assets, total CA, 2,08,000 पराबर है, यह चले जाएगा, second column में, 2,08,000, इसके अंदर, B, यानि के current liabilities, अब current liabilities में क्या है, तो 2 current liabilities है, एक तो है, provision for tax, और एक है creditors, 70 और 45, format आपको भाइट है, इसलिए मैं फटा-फट कर रहा हूँ, format नहीं मालूम रिदा था पर और इसको अच्छे से expunge कर ले दे दे, और अभी format मालूम है, इसलिए फटा-फट कर रहा हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर, creditors and provision for tax, creditors कितना, 70,000 और tax, 45, इसका total, इसका total आजाएगा 1,3,500, रे, 1,15,000, बराबर है, 1,15,000, अब इसे आपको क्या करना है, minus करना है, current asset minus current library, जो total answer आएगा, उसे मैं working capital कहता हूँ, minus किजिए, 2,8,000 में 1,15,000 minus, 93,000, आउटर कॉलम में 93,000, अब आखके बास 3 amount है, 3,25, plus 1,42, plus 93,000, add कर लो, total amount देखो, कितना आ रहा है, total application, हो गया टैली, देखो, यह था तुम्हारा format, common size अभी तक हुआ नहीं, यह तो vertically था, बराबर, अब common size में क्या करना है, तो common size में आपको percentage set करना है, मैंने बदा था, balance sheet में capital employee, कहा है आपका capital employee, इसको लिखना last column है, तो 100%, यह भी आपका 100%, अब इसके basis पे जिदर-जिदर amount दिख रहा, उसका percentage निकाले, अगर 5,60,000, 100% है, तो 93,000 कितना परसेंट, 5,60,000, 100% है, तो 93,000 कितना परसेंट, calculate करो, 100, जो बुल रहा हूँ, जरा द्यान से दिखना, वो trick क्या है, मैं इदर लिख भी देदाँ, पकड़ो, 100, calculator पे लेना, 100, divided by, divided का sign रहत है, 5,60,000 आपका total है, टीक है, 100 divided by 5,60,000 into, into, तो बटन दबा दू, calculator allowed है, mobile नहीं, yes, तो आपको कोच 0.00 something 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 amount आएगा, जैसर के बाद जाना पड़ेगा उसके लिए, 100, एक तो यह इसका थैली ना, निकालो पहले इसको, divided by 5,60,000, करोगे, into, into करोगे, 0.00178, ऐसा कुछ नंबर आता है, अब इसको ऐसे ही रहने देना, और क्या करना मालू में, जो भी amount आया ना, आपको, उदर उसको रहने दो, अब सिर्फ और सिर्फ आपको amount डालते जाना है, जैसे इसका percentage निकालना है, जितने भी amount इस सबका percentage निकालना है, तो वो जो रहेगा ना, उदर लिको 4,25,000 equals to, अभी जो amount आया है ना, यह amount आपको आया है, अभी मैं लिख रहा हूँ, 4,25,000 equals to का बटन दबाऊंगा, 75.89, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, कौन से column में लिखा है, रूपीज के second, यहाँ पे second column में लिख रहा हूँ, 75.89, अभी जो रहा हूँ, अभी मतलब नहीं है, 1,35,000 equals to का बटन दबाऊंगा, 24.10, मैं लिख रहा हूँ, 24.11, round off करने के लिए, अभी इनको add करो, देखो, टोटल कितना आ रहा है, यह भी 100% देगा आपको, add करके चेक करो, यह भी 100% ही रही हूँ, है क्या, यह तो डैश था, यहाँ पे आएगा 100, सर ऐसा क्यों आया, यह 5,60,000 हंड़ीट परसंट है ना, माउट, अरे समझा, डैश करके इसे मैंने कर दिया 100, और यह आगया आपका 100%, समझा, on का बटन प्रेस नहीं करना, क्यूंकि बाकी और भी करने का बाकी है, यह नहीं मेरे को मालम तो है, ऐसे लोग रहते घाई करने वाले, तो आपको क्या करना है, इधर में लिख्या रखा है, 100 डिवाइड बाइड जो भी आपका टोटल रहेगा, इंटू इंटू करोगे, और फिर खाली amount डालते जाओ, equals to, amount equals to, amount equals to, और जिदर जिदर amount उदर उदर percentage लिखना, at the end उसका total 100 आना चाहिए, समझा, समझा सोनी, क्या है, क्यों, टेक्षबूक में कुछ अलग दिया है, कोई नहीं, अपने प्रॉब्लम टैली हो गया, अपने थोड़ी बोला कि अपने कोई सेम चीज़ करना है, टेक्षबूक के कोश्चन आएंगे जरूरी है, अपने वो कंसेप को पकड़ के चनलेगा है, अपने टैली किया न सम, जो टोटल इदर, उदर का टोटल भी टैली हो रहा है, मतलब क्या प्रॉब्लम है, समझा, चलिए, अभी आपका टोटल आपको मालुम है, रेमेनिंग अमाउंट का फटा-फट दे कैलकुलेशन कर ले दे, किया है कैलकुलेशन तो बता दे जाओ, इसका पहला लाश्ट कॉलम है, फिक्स असेट का, 58.03, 142 का, यह तो फटा-फट होना चीए, 25.35, पिर अभी 70,000, 80,000, 58,000 इस सब का अमाउंट का परसेंटेज, हले अमाउंट, बोलिए, 70,000 का बोलो ना, 49, 80,000 का, लास्ट वाले का बोल रंजना, अले, खुश हो गई ना, अभी अस्ट है जा, बोलो, 14.28, 58,000, 10.35, 35, ठीक, अब आप इसका टोटल देखना, राउंड आफ करके, इसका आना चीए, भी सेकेंड कॉलम में गया है, आम परसेंटेज भी सेकेंड कॉलम में ट्रांसफर हो पा, पिर 70,000 सेम रहेगा, 12.49, 45,000 का निकाल लो, क्या, 03, 4 ले ले दाओ, पाच है ना, एक लाग 15,000, 15,000, 20.53, जैसा भी आप इसको आड करके, चेक करना, उतना लिखना, अमाउंट वही रहेगा, अब यह सेकेंड कॉलम में जाएगा, 20.53, बराबर हैं, आप इन दुनों को आड करके, माइनस करें, 93 आदो, 93 का अमाउंट का परसेंटेज, 37 में से माइनस कर दो, 6,1 ले रहा हूं में इदर, वही आएगा, 16.61, इन सब को आड करोगे तो वह 100% मिल जागा, हो गया, कॉमर्स मेंस, समझा, पक्का, अभी इसके पहले जो मैंने क्या हो, बैलेंस एक था, अभी profit and loss, income statement, क्या, income statement में आप देख सकते हो, आदा आदूरा income statement दिया है, जीपी से दिया है, तो जीपी से बना के भी दोगे दो, उसको कुछ फरक पढ़ने वाला नहीं है, पढ़ता नहीं, लेकिन, पैरिग्राफ पे कुछ information आ गया, तो इसका मतलब अपने को एक complete format for income statement बनाना पड़ेगा, तो income statement जो चालू होता, वो किस चीज़ से चालू होता ह है सेल से, तो हम स्टार्ट करेंगे सेल्स, सेल्स में यहां पे दो टाइप के सेल्स है, एक है कैश और एक है क्रेडिट, बराबर कैश सेल्स का अमाउंट दिया है बारा लाग, क्रेडिट सेल्स है 48,30,000, टोटल ले लो, इसका टोटल आ जाएगा, 60,30,000, यह चले जाएगा, सेकेंड कॉलम में, 60,30,000, माइनस होगा सेल्स रिटर्न, देखो वोशन में सेल्स रिटर्न भी दिया हुआ है, कितना दिया है सेल्स रिटर्न, 30,000, दिया है ना, लास्ट में सेल्स रिटर्न, तो भाइन माइनस कर देंगे सेल्स रिटर्न, वो 30,000, तो minus करके जो answer आएगा इसे मैं कहता हूँ net sales 60 lakhs ये आजाएगा मेरे outer column में 60 lakhs अरे समझा sales में minus करना है क्या cogs तो जो answer आएगा वो होगा gross profit हां जी इस question में gross profit दिया है 16 लाग देखो income statement जो आपको दिया है उसमें cost of goods souls दिया ही नहीं है उसके जाएगे पर सीधा GP दिया है कितना 16 लाग तो जो balancing figure होगा वो तुमारे लिए cogs होगा कितना बैलेंस इंवी गरे 44 लाग मेरे हिसाब से हां जी बराबर यहां पर आ जाएगा 44 लाग कैसे किया समझाए 44 लाग 16 लाग 60 में से हुआ तो 44 लाग यहां तक यह चीज नहीं दिया था अब इदर से सारे information आपको दिये गए फटा फट करके लिख ले थे इसके अंदर आप क्या-क्या चीज़े एड लेस करने वाले तो operating expenses तो operating expenses में admin है office admin selling interest income tax वराबर other income non operating में चले जाएगा यहां पर मैं माइनस करता हो less operating expenses उपरेटिंग expense में सबसे पहला है office admin मतलब administration expenses उसके बाद है selling expenses यह दो ही चीज़े कौनसे कॉलम में मिलेगा यह आपको second column में total जाएगा third column में तो admin का total कितना देखो admin खर्चा 5 लाख selling खर्चा 2 लाख total खर्चा 7 लाइक्स यह आपको मिल जाएगा outer column में 7 समझा अब इसको जब मैं माइनस करूंगा तो जो answer आएगा उसे मैं कहूंगा opbt बराबर है यहां पर देखो एक है interest और एक other income बज़ गया आपका बराबर यहां पर मैं आ जाता हूं ओपी बीटी ओपी कि बी आई टी कितना तो 16 लाख में से 7 लाख चला जाएगा 9 लाख आएगा बराबर है इस 9 लाख में हम माइनस करेंगे इंट्रेस्ट डेविट साइड वाला इंट्रेस्ट दिया है कुस्चन में कितना दिया है डेविट इंट्रेस्ट का अमाउंट दिया है नव्य हजार यहां पर 90 थाओज़न माइनस करने लिए कि नव लाग में नब्वे अजार माइनस होगा तो जो आंसर आएगा वह आपके लिए बन जाएगा ओ पी बी टी कितना एट लाइक टेन थाउजन कि एड़ करेंगे इसके अंदर नौन बेंटिंग सलने यह फार भव देया घै कि अंदर एंदर कर लेते हैं तो जो अंजर आएगा उससे मैं कहूंए उसे में कहूंगा न कि B T net profit before tax 8,40,000 इसके अंदर मैं minus करूंगा tax, less tax, देखो income tax दिया है question में, कितना दिया 2,60,000 चलिए वो भी minus कर देखो 2,60,000 को, अब क्या करना भाई, तो अब आपको मालुम है, पूरा format खतम हो गया, common size मैंने आपको भी बताया था, क्या, अगर income statement है, तो common size में, sales will be your 100%, जो sales है, कौन सा sales, net sales 100% होगा, उपर वाला amount 100% नहीं है, net sales आपका 100% है, third column में तो third column, सर उपर वाला वो तो अलग से calculate होगा, यह आपका 100% amount होगा, तो आप calculator पे क्या लिखोगे, 100 divided by 60 lakhs, into, into, 100 divided by 60 lakhs, into, into, हो गया, अब खाली यह सारी जितने भी amount यह सब लिखते जाओ, equals to, लिखते जाओ, equals to, लिखते जाओ, equals to, उपर से start करेंगे, 12 lakhs, बताओ, कौन से column में, first में है, तो इधर आएगा 19.90, तो 20 लिख दू ना, 19.99 मतर 20% तो आरा हम से लिख सकते हैं, 20%, फिर 48,30, 80.50, ठीक है, 60,30, 60,30, 100 के उपर ही जाए, कितना, 100.50, देखो इसका total वह ही है न, 20 प्लस 80, 100 हो गया न, माइनस 30, तो आधा परसंट रहेगा, 0.50, देखो, समझा, अब देखो ये गड़बर होगे, यहां से वो आने वाला 100, 0.50 यहां पे, 0.50 माइनस होगा, यहां पे तो इसका total आएगा 100, और वो चले जाएगा, ओटर फाला, ठीक है क्या, जैसा रूपीज, वैसा परसंटेज का कॉलम हा, क्लेर, अब यहां पे, 44,00, लाक्स है, लेको 44,00, 73.33%, और 16,00, 26.666, रिकरिंग रहेगा, अभी पाच लाग, दो लाग, साथ लाग, कौनसे कॉलम है, सेकेंड कॉलम, तो पाच लाग, 8.33, 2,00, 3.33, 7,00, 11.66, बराबर, अभी 9,00, पंदरा परसंट कर दू, बराबर है, चलिए ठीव गया, पे, 91, 1.5, 8,10, 13.5, बराबर, 30,000, 0.499, मदला, 50, 8,40, 13.999, मतलब 13%, ना, एड करना है ना, तुमको, हाँ, यहाँ पे तुम्हें आड करने वाले ना, इसको, माइनस ना, वो 0.5 एड होगा, तो यह एग्जाक 14% हो जाए, बराबर, 26, मतलब 2,5,000, 4.360, कितना, 4.360, टोटल, 18.333, पाई लाग 80,000 का देख लो, 18.333%, माइनस होगा, 9.666 बराबर, यहाँ पे आ जाएगा, 9.66, 9.66, परफेक्ट, समझा, कॉमन साइज क्या है, मैंने एक बैलेंशीट करवाया, एक प्रॉफिट और लॉस करवाया, उसका रिजन ने आपको कॉमन साइज में क्या करना है, यह फॉर्मिला आप बैलेंशीक में भी अप्लाए कर सकती है, इसमें भी अप्लाए, बट इसमें अच्छा लगता है, क्योंकि इधर इना सीक्वेंस में अमाउंट क्याल्कुरेट होता है, वहाँ पर रियाबिटी के लिए अलग, इसके लिए अलग कर रहे है, फॉर्मुला एक ही रहेगा, ठीक है, अभी एक सम में इसके अंदर और और करवा रहा हूं, इसके बाद तुम सम सारे प्रैक्टिस करोगे, और दें ट्रेंड अनालिस, ओके चले कम्रीट करें, चले स्टार्ट कर दें, पॉमन साइस, मिसिंग वैल्यू, फंसर स्टेटमेंट लिए, इंकम स्टेटमेंट, जब इंकम स्टेटमेंट आया, तो मेरी दिमाग की पत्ती जल गई, कि जिदर भी नेट सेल्स होगा ना, वो हंडेट परसंट होगा, अब यहां पर दो रूपीस का कॉलम है, तो परसंट सेल्स में माइनस करना है, कॉस्ट ऑफ गूड सोल, और कॉस्ट ऑफ गूड सोल का फॉर्मिला ओपनिंग, एड परचेस, एड वेजेस, एड फैक्ट्री, लेस क्लोजिंग, तो टोटल आपको सीओ जीएस मिल जाएगा, परावरे, मतलब इन सब का अमाउंट इधर आएगा उसमें से यह माइनस होगा, तो यह पाच लाग आएगा, मुझे एक चीज़तो मिल गया, बीस लाग है, टोटल यह पंदरा लाग रहेगा, तो पाच लाग आएगा ना, यह मिल गया पंदरा लाग, आयोप यह समझा, मैंने पंदरा लाग कैसे लिगा, यूंकि जीपी लूँगा अच्छा वाला अरे क्या बात है तो मुझे मालूम है 100 को डिवाइड बाइ 20 लैक्स करना है इंटु इंटु करना है 0.0005 आ रहा है आ रहा है कि नहीं अब आप देखो इस सब कुश्चन मांग दिया गया है यह दिया है तो मुझे दिमाग की बत्ती यह जली कि यह क वालूम है तो परसंटे से अमाउंट निकाल लेता हो डाइरेक्ली अगर 20 लाग 100 परसेंट उसका 20 परसेंट 60 परसेंट 12.5 परसेंट निगा सकता हो ना तो 20 लाग का 20 परसेंट वैल्यू चार लाग 20 लाग का 60 परसेंट 12 लाग हांजी साढ़े बारा परसेंट तो 20 लाग इंटू 12.5 परसेंट 2 लाग 50 थाऊज़न इधर भी 2 लाग 50 है तो इसका भी साढ़े बारा ही रहेगा हाया नहीं पिर इधर तो टोटल लेना पड़ेगा ना इसका उसमें माइनस करना है तो चार सोला अश्री सोला लाग सोला अठा़ लाग अठा़ मिस बीस 21 लाग हो जाएगा 21 में 6 माइनस करो देखो कितना आ रहा है पंद्रा आ रहा है ना तमझ में आ गया अब इदर कोई परसंटेज मिसिंग था एक था सर्व आमने क्यालकुलेट कर लिया इदर आ गए बढ़ते उपर की तरफ देखते और कुछ है क्या समझाना क्या हुआ बढ़ते अब अपरेटिंग एक्सपेंसेज में 7 परसंट निकालना है तो 20 लाग का 7 परसंट 20 लाग इन्टू 7 परसंट एक लाग चाली सदार यह वन लाग फॉर्ट वराबर पिर कुश्चन वाग है और यह टोटल 10.5 है मतलब यह 10.5 है अब मुझे मालूम है यह प्लस यह प्लस यह तो द दो लाग दस अजार है तो 210 में यह मैनिस कर दो न एक लाग नब्बे तो 210 माइनस एक लाग नब्बे 25,000 और इसका टूटल आ गया दूलाग धास अब यह 210 कितना परसंट है वो भी तो निकालना था यह दिया था 10 परसंट साथ और 9 साढ़े 9 वह ना तो शाड़े 9 मतलब य आएगा देखो वान परसंट है ना समझा ना क्या बोला मैंने यह कोश्चन माग का अंसर है वन परसंट अब फिर इदर आते पाच लाख में माइनस करेंगे दो लाख दस तो कितना आएगा फाइव लाक्स माइनस टू लाख टेन टू लाख 90 दो लाख 90 यह चले जाएगा आउटर कॉलम में दो लाख 90 यह सेकंड कॉलम इधा न अपना यह परसंटेज में इधर डैश उदर आएगा इसे हम अभी क्या करेंगा इसका टूटल लिया था इसमें से माइनस किया मनदब इधर नहीं वो लिग देना इधर ओपरेटिंग प् देजार में 2,90,50 एड करोगे कितना माइनस किया मालूम नहीं तो 2,90,50 करो तो 3,40,40,40 में पुस्तो माइनस करेंगे तो 20 तो कितना माइनस करोगे 20 मतलब यह 2,90 एधर है यह आप इधर कट करेंगे और कन्फिज हो जाओगे इसमें यह प्लस और यह माइनस किया तो यह अंसर आए बराबर अब इधर कोश्चन माग को फिलिंदा ब्लाइंग करना है मतलब यह कोश्चन माग इधर नहीं इधर है तो 2,90 तो कैसे करोगे वही जो प्रोसेस था 100 डिवाइड़ेड बाइ 20 लाइक्स इंटू इंटू करके इंट कितना पसंच चीह है 2,90,000 का 14.5 समझा पचास हजार का निकालना है तो 50,000 उस के 2.5 दिया हुआ है बाकी दिया हुआ है 3,20,000 का निकालने का है तो 3,20,000 ব है 16 परसेंट देख को प्लस करके 14 15 16 17 कि दर माइनस करना था यह माइनस सब्सक्राइब कर ओज यех 1 पर्सेंट करोंगे न है दो 16 17-16 गरते कारते आज पर्ण होलें क County को वीडियो परसेंट को लाईक कर देन जोंगते हैं ुपन के Uhr से प्तरदइन से करद हम देन प्रेंड क्रूप में शेयर करना चैनल के सब्सक्राइब करना थांक्यू फोर वाचिंग दे वीडियो